तो हेलो फ्रेंड स्वागा था मेरे चैलने डागनोजू ट्रक पे आज मैं आपके लिए एक न्यूव वीडियो लेके आया हूँ जिसका topic है magic express walk around and detail review चलिए वीडियो को start करते और देखते इसमें क्या खास बात है जो कि आपको यह लेना चाहिए तो आप इसका front view देख सकते हैं front view खापी खुब शुरा design है और पीछे में रिडिएटर ग्रिल है और इपको ह्यलोजन हीट लाइड प्लस उसमें इंडिकेट मिल जाते हैं और यहां पे मैजिक की फैजिंग है और इससे एक्स्प्रेश की मैजिग है और अदनी के लिए और उपर में आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है सेफटी के लिए और इसका कुछ ऐसा फ्रेंट व्यू है आप देख सकते हैं इसका यह आपको विंड्सिल मिल जाते हैं और यहां पर वाइपर है दो और नीचे बंपर है ब्लैक कलर का उसके यहां पर फॉग लाइट के लिए स्पेस छोड़ा हुआ है दोनों साइड इस साइ क्परल पंप कहीं भी आप लेके जा सकते हैं चली आते ही साइड वीडियो में दिखाते हैं और क्या मिलता इस गाड़ी में आप अब देख सकते हैं इसका कुछ' मैनुवल्व इर है मैनुवल एड्रेश्ट्रिंग मिरले काफी हेल्फ करेंगी और यहां पर टायर 3000 वीας और ब्रेकिंग सिस्टम में आपको डिक ब्रेक मिलेगा और रेर में ड्रॉम ब्रेक मिलेगा जो कि सेफटि के हैं साफ़ी सबस्टारा काफी सबसें साफू के पार्योल जहаютगा ग्राउड आपके देखने के लिए सिर्फ है यह खुलेगा नहीं और आईए पीछे दिखाते हैं आपको पीछे से कुछ ऐसा लुक है इसका और आप देख सकते हैं इसका पीछे का भीव जो की काफी सुन्दर है यहां पे आपको बीच में मिडल में टाटा का पंच किया हुआ लोगो मिल जाएगा और उपर में ग्लास है जो की पीछे आप देख सकते हैं और यहां पे आपको नीच बैक गेर लगाने पर जो लाइट जलती है वो है और साथ में रिफ्लेक्टर दिया हुआ ताकि अगर लाइट में तीनों का तीनों खराब हो या छेओ खराब हो या फिर भी आपका सेफटी के लिए काफी सही है इस सेट भी कुछ आपको सेम मिल जाता है और नीचे फाइवर क बंपर मिनता है उसमें आपका बैक सेंसर अटेजड देख सकते हैं यहां पर और इस जगह पर और आप यहां से गेट भी खोल सकते हैं ऐसे गेट खोल सकते हैं और यहीं पर आपको स्टेपनी टायर मिल जाता है यहीं पर स्पेसर रखने का स्टेपनी टायर का और देख सकत करने के लिए एक जगह मिल जाता है और इसमें 30 लीटर डिजल आएगा और माइलेज आपको इसमें 21 से 22 का अप्रोक्स मिलेगा और बाकी बाद आपके चलाने के उपर आप कैसे ड्राइब करते हैं इसका यहां पर दिया हुआ अंदर बैठने के लिए यहां से आप अंदर जा सकते हैं और बहार आ सकते हैं उससाइड भी गेट है दिखा देंगे आपको और यहां पर आपको डैप फिल करने के लिए देता है जिसका डैप मतलब यूरिया जिसका कैपसिटी है 10 लीटर 10 लीटर एक बार फिल कीजिए उसका बाद जब खतम हो तो फिट 10 लीटर डालिए और यहां पर इंडिकेटर मिल जाता है आपको साइड में साइड में इंडिकेटर काफी सिक्योर रखता है गाड़ी को और इस वेकल में आपको सस्पेंशन लेपी स्प्रिंग प्लस सॉकर मिलता है जो कि आप देख सकते हैं जो कि काफी सही रहेगा गाड़ी के इसाप से कम तो आप देख सकते हैं इसका स्टेरिंग जो की काफी यूनिक डिजाइन में फोर स्टेरिंग मिलता है और रबर से पूरा कभर किया हुआ पकड़ने में काफी ग्रिप मिल रहा है इसमें और यहां पर आपको बीच में टाटा का लोगो इस साइड होरन के लिए और यहां पर वाइपर चलाने के लिए देख सकते नॉब और इस साइड आपको हेड़ लाइट इंडिकेटर के लिए दिया हुआ है और इसका मीटर काफी खुब्सूरत मीटर देख सकते हैं आप पुली डिटल मीटर है जो की काफी सुन्दर है यहां पर आपको डेख सकते हैं टेंपरेचर का दिया हुआ है उपर टाइम है इसके नीचे ओड़ो मीटर और यह उपर में डेफ के लिए दिया हुआ है और इस साइड फ्यूल के लिए है ओपर है बैटरी का सिंबल है और इ देख सकते हैं और नीचे में आपको यहाँ पे फोन चार्जिंग के लिए पॉर्ट मिल जाता है और ये इको मोड है ये मोड ऐसा है ना कि आप गाड़ी चला रहे हैं और ये मोड पे चल रहे हैं तो गाड़ी माइलेज अगर 20 दे रही है तो 21 देगी काई कि इस मोड में होता है क्या फ्यूल एकोनोमी सही रहता है क्योंकि गाड़ी अच्छा देती है और यहाँ पे आपको डिजेनरेशन के लिए स्वीच मिल लाता है आप रिजेनरेशन के बारे में अगर जानना चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा मैं बता दूंगा उससे भी और यहाँ पे आपको साइड और इस साइड आपको ग्लो बॉक्स मिल जाता है यहाँ पर आप कुछ रख सकते हैं खोल के दिखाते हैं आपको कि देख सकते हैं इस पेस काफी है और यहां पर आप कुलेंट चेक करने के लिए भी मिल जाता है, यहां से आ आप 31 देख सकते हैं खोल के अ से कुलेंट में और अब देख सकते हैं और आप देख सकते इसका गखे और इसमान फाइब स्पीड गेड है इसमें है नमबर शेकर नमबर फिर जमॉद्टेंग ऊफिप्वप एक और आप इसमें आपको सानवीजर मिल राता है और इसमें आपको टिकट होल्डर भी मिल जाता अंदर आप रख सकते हैं टोल टेक्स वायार आगा जो भी है आप देख सकते हैं बैठने का बैठने का पोश्चर काफी सही है एड़ी स्पेस काफी मिलता आपको अधिक छोँफि Right of Arg और आपको समान सकते हैं और एक जणो बिठा वी सकते हैं जैसे कि हिंडिया में, लोग दो कर्हे का टीन अधा यह लेते हैं और यहाँब आपको सीट्स बेड उनता ही आपको इसका अंदर का सीड दिखाते हैं कैसा सीड मिलता आपको यहां आपको देख सकते हैं चलने के लिए फूट स्टेप दिया हुआ है और यह इसका कुछ सीट ऐसा मिलता आपको बहुत कमफरटेवल सीट है और लेदर का आपको कभर मिल जाता है इसमें और इसाइड ग्रिप करने के लिए और यहां पर लाइट दिया हुआ देखिए और उपर में यहां पर है बटन है जैस्ट उपर में हैं अब बटन और यह व और इस वहहिकल का सिटिंग अपसिटी है 9-plus driver आप देख सकते हैं इधर भी पीछे में सीट दिया हुआ है कि इधर भी सीट है पीछे में और यहां पर भी सीट है और इस तरफ भी सीट है अगर छोटे बच्चे बैठेंगे तो ज्यादा भी बैठ सकते हैं और बड़े लोग के हिसाब से टाटा ने मेंशन किया है नाइन प्लस ड्राइबर आपको दो सिलेंडर का मिल लाता है साथ और यह चोवालिस एच्पी का पावर जेनरेट करती है और एक सो दस एनम तॉर्क मिल लाता है जो कि आपको इनिशल में अच्छा पीकप दे देगी और इस वेहिकल का एक सोरूम प्राइज है साथ लाग चौनकी हजार रुप्ए यह सहट तो चलिए वीडियो को यहीं एंड करते हैं अगर वीडियो अच्छा लागा तो वीडियो को लाइक किजिएगा कोई भी टॉपिक हो कोई भी रिलेटेड क्वेरी हो कमेंट होगा ताकि हम उसके लिए वीडियो लेकर आप आए और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा थैंक्स पर वाचिंग